आज से कुछ ही दिन पहले भारत के एक्सपोर्ट्स को लेकर एक डेटा सामने आया था, जिसमें बताया गया था कि हमारे जो टोटल एक्सपोर्ट्स हैं वो रिकॉर्ड हाई नंबर को टच कर चुके हैं and the number is 776 billion dollars. इतना ही नहीं, हमारे 2023-24 के वित्तीय वर्ष का जो ट्रेड डेफिसिट है वो भी काफ़ी गिर चुका है, जो कि केवल अब 78 बिलियन डॉलर्स पर ही रह चुका है। बल्कि इस टॉपिक को कवर करने के लिए हमने एक सेपरेट वीडियो भी बनाई है, अगर आपने नहीं देखी है तो इसको ज़रूर देखिएगा। लेकिन दोस्तों आज उसी के ऊपर एक और नया डेटा सामने आया है जो कि बताता है कि india के जो Service Export के आंकड़े हैं वो भी सिग्निफिकेंटली इंक्रीज हो चुके हैं। इस आंकड़ों को लेकर दो बड़ी इंपॉर्टेंट बातें सामने आती हैं। नंबर वन, इस आंकड़े में बताया गया है कि india के Service Exports बढ़े हैं जबकि पूरी दुनिया में ग्लोबल अनसर्टेनिटीज बढ़ रही थी। और ये जो रिपोर्ट है ये किसी और के द्वारा नहीं बल्कि un के द्वारा ही इस रिपोर्ट को यहां पर पेश किया गया है। नंबर टू, जो कि इस आंकड़े को बहुत सरप्राइजिंग बनाता है वो ये है कि एक तरफ जहां पे india के Service Exports ऑलमोस्ट 11% बढ़ चुके हैं, वहीं पे china के जो Service Exports हैं वो काफ़ी गिर चुके हैं, मोर देन 10% की उसमें हमें गिरावट देखने को मिली है। And the best part is कि अब अगर आप दोनों कंट्रीज के एक्सपोर्ट्स के आंकड़ों को देखेंगे, मैं Service Exports के आंकड़ों की बात कर रहा हूं, तो india का आंकड़ा ऑलमोस्ट 345 बिलियन डॉलर को टच कर चुका है और china का आंकड़ा 381 बिलियन डॉलर को टच कर चुका है गिरने के बाद। मतलब कि दोनों इकोनॉमीज के बीच में जो गैप है वो बहुत ही कम रह चुका है। एंड ये अनुमान लगाया जा रहा है कि अगर इसी तरीके से china में गिरावट होती रही और india में अगर हमें इंक्रीमेंट देखने को मिलता रहा, हाई पॉसिबिलिटी है कि अगले साल हम देखेंगे that India has become the number one service exporter in the entire world. बात करेंगे दोस्तों इस पूरे डेटा के बारे में जो कि यहाँ पे un की रिपोर्ट के द्वारा पेश किया गया है। क्या-क्या वो फैक्टर्स रहे हैं जिससे कि india का Service Exports सडनली हमें इतना राइज होता हुआ देखने को मिला है, एंड बाकी कंट्रीज का जो डेटा जो कि un ने पेश किया है उसको भी हम लोग एनालाइज करने का प्रयास करेंगे। आइए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों बताना चाहूँगा कि Unacademy आपके लिए UPSC सीएसई का सबसे बड़ा इवेंट मंजिल 2024 लेकर आ रही है। 28 अप्रैल यानी कि कल दोपहर 1 बजे आपको इस इवेंट में डेफिनेटली जुड़ना है, जो कि हमारे यूट्यूब चैनल UPSC अनस्टॉपेबल्स पे इवेंट लाइव होने वाला है। ऑल राइट, सो un का जो उनका ट्रेड का दफ्तर है UNCTAD, उसके द्वारा एक रिपोर्ट को पेश किया गया है ऑन दी Service Exports. ये वाली उस रिपोर्ट का टाइटल है, आप लोग देख सकते हैं, बुलेटिन ट्रेड इन सर्विसेज। अगर आप इस रिपोर्ट को पूरा देखना चाहते हैं तो इनकी वेबसाइट पर जाकर के भी देख सकते हैं। रिपोर्ट ने सबसे पहले एक बहुत ही लार्जर जनरल ऑब्जर्वेशन पेश करी है कि क्योंकि हमें जनरली जो डॉलर वैल्यू की टर्म्स है उसमें ही हमें एक बहुत बड़ा इंक्रीमेंट देखने को मिला है, इसीलिए जो ओवरऑल दुनिया भर के वर्ल्ड सर्विसेज के एक्सपोर्ट्स हैं वो 7.9 ट्रिलियन यूएस डॉलर्स को क्रॉस कर चुके हैं। ये अपने आप में एक बड़ी अचीवमेंट है। हालांकि इसमें बड़ा कारण ये था क्योंकि जो ओवरऑल जो डॉलर वैल्यू की टर्म है वो ही काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। लेकिन un ने स्पेसिफिकली मेंशन किया कि india के जो Service Export के आंकड़े हैं ये स्टैंड आउट करते हैं। un ने बताया कि india के जो Service Exports के नंबर्स हैं ये 345 बिलियन डॉलर्स को टच कर चुके हैं और इसमें जो सबसे बड़ी चीज़ है कि इसमें 11.4% का हमें राइज देखने को मिला है। और ये बड़ी चीज़ इसलिए बन जाती है because even though दुनिया भर में ग्लोबल इकोनॉमिक अनसर्टेनिटीज चल रही थी, लेकिन उसके बावजूद भी india के जो एक्सपोर्ट्स हैं वो यहाँ पर बढ़ते ही जा रहे थे। वैसे आपको बताना चाहूँगा कि ये केवल 2023 की कहानी नहीं है, 2022 में भी india के Service Exports ऑलमोस्ट 320 बिलियन डॉलर्स को टच कर चुके थे। 21-22 में भी हमारे Service Exports 250 यूएस बिलियन डॉलर के आसपास थे और आप देख सकते हैं कि साल दर साल 21-22 से 22-23 में और अब 22-23 से 23-24 में जो un के आंकड़े सामने आए हैं वो भी ये बताते हैं कि हमारे Service Exports तेजी से बढ़ ही रहे हैं। इसमें अगर आप एक और चीज़ को जोड़ दें, india के जो सर्विस के इंपोर्ट्स हैं उसमें भी हमें गिरावट देखने को मिली है, मतलब कि हम लोग सर्विस सेक्टर में और ज़्यादा सेल्फ रिलायंट होते जा रहे हैं। हालांकि गिरावट बहुत बड़ी नहीं है, केवल 0.4% की गिरावट देखने को मिली है, लेकिन येस हमें वहां पर भी एक छोटा सा गिरावट देखने को मिली है और अब हमारे जो सर्विस इंपोर्ट्स हैं वो 248 बिलियन डॉलर्स पर जा पहुंचे हैं। क्लियरली अगर आप इस डेटा में से इस डेटा को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो आपको पता लगेगा कि सर्विस के एरिया के, अ, में हम लोग ओवरऑल बहुत ही शानदार ट्रेड सरप्लस को मेंटेन किया हुआ है, जो कि ऑलमोस्ट 100 बिलियन डॉलर्स का देखने को मिल जाता है। अगली चीज़ जो क्वेश्चन आता है कि कौन से वो सेक्टर्स हैं जिन्होंने इस सर्विस सेक्टर के एक्सपोर्ट्स को मेनली कंट्रीब्यूट किया है। देखिए, वैसे तो कई सारे सेक्टर्स होते हैं, ट्रांसपोर्टेशन का, medical sector, hospitality sector, travel sector, लेकिन जो सबसे बड़ा योगदान जो कि un की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बताया गया है वो हुआ है in the growth of international travel receipts. इसको सिंपल भाषा में कहूँ सो बेसिकली जो बाहर से लोग जब india में आते हैं, जब वो india की किसी फ्लाइट की टिकट बुक करते हैं, india में किसी होटल का स्टे बुक करते हैं, या फिर कोई भी खर्चा अगर वो करते हैं किसी सर्विस को प्राप्त करने के लिए, जब वो india में आते हैं बिजनेस ट्रिप्स करने के लिए या फिर लेजर ट्रिप्स करने के लिए, किसी भी प्रकार की ट्रिप्स करने के लिए, उसको कहा जाता है इंटरनेशनल ट्रैवल रिसीट्स। बेसिकली जो इनबाउंड विजिटर्स होते हैं, जो भी वो पेमेंट्स करते हैं india में, वो वाला जो यहाँ पर, अ, एरिया रहा है उसमें सबसे ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिली है, जिसकी वजह से सडनली हमें इतना ज़्यादा सर्विस सेक्टर में जो एक्सपोर्ट्स हैं वो बढ़ते हुए देखने को मिले हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, बल्कि रिपोर्ट में india को लेकर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव कमेंट्री भी करी गई है। रिपोर्ट में कहा गया है कि Service Exports का जो ग्रोथ है उसने ना केवल मर्चेंडाइज export की ग्रोथ को आउटपेस किया है, लेकिन साथ में india ने पूरे वर्ल्ड के एक्सपोर्ट्स में एक लार्जर शेयर को भी अब कैप्चर करना शुरू कर दिया है। इतना ही नहीं, बताया ये भी गया है कि because India के सॉफ्टवेयर और बिजनेस Service Exports में इतनी ज़्यादा उछाल देखने को मिली है, this is clearly a reflection of the expansion of global capability centers in India and the rise in digital delivery of services. तो ये भी एक पॉजिटिव चीज़ यहाँ पर हमें देखने को मिली है। अब इस चीज़ का फ़ायदा क्या होगा? देखिए, इवन दो हमारे Service Exports यहाँ पे काफ़ी बढ़ रहे हैं, लेकिन एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ ये है कि हमारे मर्चेंडाइज मतलब कि गुड्स का जो एक्सपोर्ट्स है वो बढ़ नहीं रहा है, बल्कि हमें वहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है। इसको लेकर बल्कि आंकड़े थे, मैंने, अ, लास्ट एक वीडियो में शेयर भी करे थे। मर्चेंडाइज इंपोर्ट्स जो हैं वो गिरे हैं, लेकिन हमारे मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट्स भी यहाँ पर काफ़ी गिर चुके हैं और उस एरिया में हमारा ट्रेड डेफिसिट काफ़ी बड़ा बना हुआ है। And that is one big reason जिसकी वजह से हमारे एक्सपोर्ट्स बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ पाते हैं। लेकिन एक्सपर्ट्स का यहाँ पे कहना है कि अगर एक तरफ हमारे Service Exports बढ़ रहे हैं तो इवन दो मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट्स गिर रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो एक दूसरे को कंपनसेट करते हैं, ऑफसेट करते हैं, और यही अपने आप में एक अच्छी बात है। But at the same time experts का ये भी कहना है कि हमें साइमल्टेनियसली मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने के लिए भी अपने जो कदम हैं उनको जारी रखना ही चाहिए। Coming to other countries exports, जो कि अगेन un के द्वारा ही डेटा यहाँ पे शेयर किया गया है। दुनिया में जो टॉप 10 डेवलपिंग कंट्रीज हैं उसमें देखिए china वैसे तो कहने के लिए नंबर 1 पे है, 381 बिलियन डॉलर के Service Exports को करता है, लेकिन दोस्तों इसमें जो एनुअल ग्रोथ हुई है वो 10.1% का डिक्लाइन देखने को मिला है। एंड india जो कि आंकड़ा बहुत बड़ा है इसीलिए हमें 11% की ग्रोथ देखने को मिली है। इससे ज़्यादा ग्रोथ अगर देखने को मिली है तो कुछ 2-3 कंट्रीज ये वाली हैं, टर्की हुआ, हांगकांग हुआ, थाईलैंड हुआ, यहाँ पे ग्रोथ बहुत बड़ी देखने को मिली है, लेकिन दोस्तों इनके जो बेस आंकड़े हैं ये भी उतने बड़े नहीं हैं। तो देखा जाए तो india डेफिनेटली एक मार्केट लीडर टाइप बन चुका है Service Exports की कैटेगरी में, एंड अगर यही कहानी चलती रही तो हाईली पॉसिबल है कि हम लोग आने वाले टाइम में china को भी बीट कर सकें। एक और आंकड़ा है जो कि यहाँ पे पेश किया गया है, जो कि अगेन अपने आप में बहुत बढ़िया आंकड़ा है, जो कि बताता है कि हमारे इंपोर्ट्स भी कम हुए हैं। india के इंपोर्ट्स अगर आप देखें 0.4% से गिरे हैं, लेकिन china के जो इंपोर्ट्स हैं वो 18% से बढ़ गए हैं। मतलब कि china जो कि अभी तक एक प्रीडोमिनेंटली export ओरिएंटेड इकोनॉमी मानी जा रही थी, उनके एक्सपोर्ट्स में गिरावट हुई है और उनके इंपोर्ट्स में हमें उछाल देखने को मिला है, which clearly means कि उनकी जो डिपेंडेंस है वो अब दूसरे देशों पर बढ़ती जा रही है। हो सकता है कि china ने बहुत सारा जो इंपोर्ट है वो india से ही किया हो, वो वाला डेटा हमारे सामने नहीं है, लेकिन यस ये डेटा बताता है कि china की जो डिपेंडेंस है वो अब दूसरे देशों पर बढ़ती जा रही है। देखते हैं क्या होता है, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे क्लियर है कि india क्योंकि अब नई नई मार्केट्स को भी एक्सप्लोर कर रहा है, I personally believe कि india के जो Service Exports के आंकड़े हैं वो यहाँ से रुकने नहीं वाले हैं, वो और भी ज़्यादा बढ़ने वाले हैं। आप लोग दोस्तों क्या सोचते हैं डेफिनेटली बताएं कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले बताना चाहूँगा दोस्तों, UPSC CSE 2023 का एग्जाम का फाइनल रिजल्ट आ चुका है एंड बड़े ही प्राउड के साथ हम लोग कह रहे हैं कि Unacademy के कई सारे लर्नर्स ने फिर से बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दी है। टोटल लिस्ट में 315 से भी अधिक लर्नर्स हैं जो कि Unacademy के साथ जुड़े हुए थे। अगर आप भी अपनी तैयारी हमारे साथ जुड़ करके शुरू करना चाहते हैं तो हमारे सेंटर्स नई दिल्ली के करोलबाग में, नई दिल्ली के मुखर्जी नगर में और उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में आ चुके हैं। इन सभी सेंटर्स में 2025 और 26 के कोर्सेज को शुरू कर दिया गया है और साथ में इन सेंटर्स में आपको एजुकेटर्स के साथ interaction, one is to one mentorship जैसी सेवाएं भी उपलब्ध करवाई जाती हैं। अगर आप यहाँ पे एनरोल करना चाहते हैं, मन में कोई डाउट है, कोई भी तरह की काउंसलिंग की आवश्यकता है, तो नीचे आपको एक बिटली लिंक दिया हुआ है, उस पर जाकर के क्लिक कीजिए। हमारी टीम आपको रीच आउट करेगी, जो भी आपकी डाउट्स हैं उनको सॉल्व किया जाएगा। और अगर आप एनरोलमेंट के टाइम पे डिस्काउंट्स पाना चाहते हैं तो Unacademy आपके लिए एक स्कॉलरशिप टेस्ट भी लेकर आया है। अगर आप इसमें अच्छे मार्क्स लेकर आते हैं तो स्कॉलरशिप्स और कई सारे इनाम जीतने का मौका भी पा सकते हैं। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.